Hello and welcome to Allviews. दोस्तों मैं Ranjeet Singh आपका स्वागत करता हूं। आज बात करेंगे हम लोग world competitiveness index 2020 की। इस इंडेक्स में भारत की जो रैंकिंग रही है वो फोर्टी थर्ड रही है और कौन सा देश ऊपर बढ़ा, कौन सा देश नीचे गया, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों ये जो है world competitiveness index, ये बेसिकली जारी किया जाता है एक प्राइवेट बिजनेस स्कूल के द्वारा जिसका नाम है इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट। ठीक है दोस्तों, ये एक स्विट्जरलैंड की प्राइवेट बिजनेस स्कूल है। ये जो इंडेक्स है world competitiveness index, ये Global competitiveness index से बिल्कुल अलग है जो कि world economic forum जारी करती है हर साल। और उस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग अभी जो रिसेंट लेटेस्ट रैंकिंग जो रही है वो फिफ्टी एट्थ पर रहा है भारत। और इसमें वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में अभी रिसेंट 2020 की जो आई है वो फोर्टी थर्ड पर रहा है भारत। अब जो दोनों ही इंडेक्स है इसमें सिंगापुर टॉप पर रहा है पिछले ही सालों से, ठीक है, पिछले कुछ सालों से सिंगापुर टॉप पर रहा है। और इस साल इस world competitiveness index में बेस्ट परफॉर्मर रहा डेनमार्क, जिसने एट्थ रैंक से सेकंड रैंक पर अपनी जगह बना ली। जो स्विट्जरलैंड रहा वो फोर्थ रैंक से थर्ड रैंक पर पहुंच गया और जो यूएसए है वो पिछले साल थर्ड रैंक पर था और इस बार ड्रॉप होकर के टेंथ पर चला गया है। और वैसे ही चाइना फोर्टीन्थ रैंक से ड्रॉप होकर के ट्वेंटी रैंक पर जा चुका है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं तो ये जो IMD है बेसिकली 63 नेशंस की रैंकिंग देती है, 1 से 63 तक। ये 13 नेशंस के डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स को देखते हैं और फिर सारे पैरामीटर्स को ये लोग इंडिविजुअल रैंकिंग एक एक करके रैंकिंग देते हैं और फिर ये ओवरऑल रैंकिंग देते हैं। तो इस ओवरऑल रैंकिंग में भारत की फोर्टी थर्ड रैंकिंग रही है। हालांकि भारत कुछ पैरामीटर्स पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है भारत का, और यूएसए और चाइना से बेहतर परफॉर्मेंस रहा है कुछ पैरामीटर्स पर। ठीक है, तो अभी बात करते हैं क्या पैरामीटर्स हैं और किस तरह से भारत की परफॉर्मेंस रही जिसके वजह से भारत फोर्टी थर्ड रैंक पर रहा। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको बताया कि 63 नेशंस को रैंकिंग देता है IMD। अब बेसिकली इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो भारत की रैंकिंग देखिए 2016 में 41 थी, 2017 में घटकर 45 हो गई और फिर 2018 में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट हुई 44 हुई, फिर 2019 में 43 पर आया और फिर 2020 में 43 पर ही बना हुआ है। हालांकि काफ़ी सारे जो पैरामीटर्स हैं उस पैरामीटर्स की जो रैंकिंग दी गई है उसमें भारत का घटा है। ठीक है, और कुछ पैरामीटर्स में रैंकिंग बढ़ी भी है। हम लोग बात करेंगे किस पैरामीटर में रैंकिंग बढ़ी है और किस पैरामीटर में रैंकिंग घटी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं इस रिपोर्ट के मुताबिक जो भारत के लिए 2020 में चैलेंजेस रहे हैं वो रहा है फिजिकल डेफिसिट। भारत की जो फिजिकल डेफिसिट है दोस्तों, I hope आपको फिजिकल डेफिसिट पता होगा, जो भारत की टोटल आय होती है और जो टोटल खर्च होता है इसका डिफरेंस को हम लोग फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। इसी डिफरेंस को फिस्कल डेफिसिट करते हैं। तो इसको बैलेंस करने में भारत सरकार नाकाम रही है, जिसके वजह से भारत की थोड़ी रैंकिंग आ, मतलब आ, बिगड़ी है, यानी पिछले सालों से कुछ पैरामीटर्स पर। हालांकि ओवरऑल मैं बार बार कर रहा हूँ, ओवरऑल रैंकिंग 43 ही रहा है, लेकिन कुछ पैरामीटर्स पर रैंकिंग घटी है। आप थोड़ी देर में समझ लेंगे कि पैरामीटर्स पर किस तरह से रैंकिंग की गई है। अच्छा, इकोनॉमिक ग्रोथ भी भारत की नहीं हुई है उतनी जितनी होनी चाहिए हर साल की अपेक्षा। इस साल ऑब्वियसली आपको पता है पूरे वर्ल्ड में लॉकडाउन रहा, तो इस वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ भारत की कम हुई है। भारत में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी नहीं हुआ है, और तो और आपको पता है कि भारत की एम्प्लॉयमेंट जो थी, अनएम्प्लॉयमेंट रेट वो जनवरी फरवरी में लगभग साढ़े चार प्रतिशत की, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है unemployment six point three seven percent जो थी 2018 में थी, लगभग यही परसेंटेज था 2019 के शुरुआत में भी, 2020 के शुरुआत में भी, और अभी तो आपको पता होगा कि 27 परसेंट के आसपास पहुंच चुकी है। अब देखिए इसी तरह से बताया गया है कि जो कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट रहा है इकोनॉमी पे और सोसाइटी पे, उसको मिनिमाइज़ करने में भारत नाकाम रहा है। जो भारत की इकोनॉमी होनी चाहिए थी पोस्ट लॉकडाउन, जिस तरह से इकोनॉमी को संभाला जाना चाहिए था, उसको एड्रेस करना, ठीक है, भारत के लिए काफ़ी बड़ा चैलेंज रहा है। और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में जो रिसोर्सेज का मोबिलाइजेशन रहा है वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है 2020 में भारत के लिए। अब इस आ, रिपोर्ट में ये भी क्लियरली लिखा गया है कि जो भारत की जीडीपी रही 2019 में वो लगभग 2.894 Trillion हुई है, जिसकी वजह से भारत की इकोनॉमी जीडीपी बढ़ने के वजह से, ठीक है, ओवरऑल जीडीपी में मैं बता रहा हूँ, जीडीपी जो है टोटल वो बढ़ने की वजह से भारत की जो रैंकिंग दी गई है जीडीपी के पैरामीटर पर वो फिफ्थ रैंक रहा है आउट ऑफ 63 नेशंस। आप देखिएगा, गौर कीजिएगा, पर जीडीपी पर कैपिटा इनकम जब कैलकुलेट की जाती है, यानी जब हमारे पॉपुलेशन से डिवाइड कर दिया जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि India की पॉपुलेशन इन 63 नेशंस में सिर्फ चाइना से ही पीछे है, तो और भारत की जो जीडीपी है ऑब्वियसली चाइना से कम है। तो जब इन दोनों को डिवाइड किया जाता है जीडीपी को पॉपुलेशन से, तो ये हमारा जीडीपी पर कैपिटा निकल के आता है, जिसके वजह से हमारी रैंकिंग जो हो जाती है सिक्सटी थर्ड से सिक्सटी टू पर, आउट ऑफ 63 नेशन 62 पर ही रहती है, यानी हम लगभग अंतिम पोजीशन पर चले जाते हैं जब हमारा जीडीपी पर कैपिटा कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, Real GDP growth जो है भारत की वो 4.2 परसेंट रही पिछले साल। ठीक है, उसी को बेस बना करके उसी पैरामीटर को देखते हुए भारत की रैंकिंग जो दी गई है वो टेंथ दी गई है Real GDP growth पर। ठीक है, आप समझ सकते हैं कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन पर जो भारत की रैंकिंग रही 57 रही। इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट और भी पैरामीटर्स हैं जिस पर भारत की रैंकिंग दी गई और ओवरऑल रैंकिंग जो रही वो भारत की फोर्टी थर्ड रही। I hope आपको समझ में आई होगी ये बात। अब इसमें क्लियरली मेंशन किया जाता है कि reasons for India's lower ranking, India की रैंकिंग बेसिकली इंप्रूव क्यों नहीं कर पाई ओवरऑल रैंकिंग, तो उसके बड़े वजह रहे हैं poor infrastructure and insufficient education investment, यानी शिक्षा के क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट या कमी होना और पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होना। हालांकि मैं आपको बता दूं भारत सरकार के काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए। जैसे मैं आपको बता दूं रोड को डेवलप करने के लिए भारतमाला की प्रोजेक्ट चल रही है, जो हमारा पोर्ट्स वगैरह है उसको समुद्र रास्ता को डेवलप करने के लिए सागर I think Sagarmala project चल रहा है, यस सागरमाला प्रोजेक्ट चल रहा है, काफ़ी सारे इन्वेस्टमेंट्स हुए हैं आपको नॉर्थ ईस्ट में, जहाँ काफ़ी सारे ब्रिजेस बनाए गए हैं, ठीक है, काफ़ी सारे डैम्स बनाए जा रहे हैं, काफ़ी सारे नदियों का एक साथ जोड़ा जा रहा है ताकि जो फ्लड जिसमें आते हैं वो पानी को डाइवर्ट किया जा सके किसी सूखी नदी में। तो इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहे हैं। आई होप आपको पता होगा कि पावर सेक्टर में भी काफ़ी सारे रिवोल्यूशंस हो रहे हैं, हमारे काफ़ी सारे चेंजेज हो रहे हैं और ग्रीन ग्रीन एनर्जी की तरफ हम लोग बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं अभी। और आई होप आपको बता दूं कि जो India की जो पोटेंशियल है क्लीन एनर्जी में वो सारे कंट्री से ज़्यादा है। और आपको पता होगा कि 175 गीगावाट्स हमारी टारगेट है जनरेट करने की जो रिन्यूएबल एनर्जी है उससे। तो काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं, तो होप कि फ्यूचर में भारत इन सारे पैरामीटर्स में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा। और आ, मैंने पिछले ही स्लाइड में आपको बता दिया कि किस तरह से जीडीपी का जो Real GDP growth है वो घटा है, ठीक है, पिछले कुछ दिनों में। और टैक्सेस में आपको पता है कि कितनी डिक्लाइन हुई है, लगभग 40 से 45 परसेंट टैक्सेस कलेक्शन घट चुके हैं India के। ये जो मैं India के डेटा बता रहा हूँ, इसकी मैं IMD के रिपोर्ट से ये डेटा नहीं निकाला कि कितने टैक्स घटे हैं, पर मैं कुछ दिन पहले देख रहा था लगभग 38 से उनचालीस प्रतिशत टैक्स कलेक्शन घट चुके हैं। और मैं अगर स्पेसिफिकली Bihar की बात करूं तो Bihar सरकार ने कहा था कि अप्रैल मंथ में जो है वो 85 परसेंट जी एस टी कलेक्शन घट चुके हैं, मैं अगर Bihar की बात करूं तो। तो इस तरह से टैक्स कलेक्शंस घटे हैं। अगर Bihar की 85 परसेंट घटी है तो आप समझ सकते हैं और स्टेट्स की भी घटी होगी। लैक ऑफ कॉम्पिटिटिव लेजिस्लेशन और एक्सचेंज रेट इनस्टेबिलिटी, आपको पता है किस तरह से हमारा डॉलर और भारत का जो रुपया है इसमें रिश्ता काफ़ी, मतलब आप समझ सकते हैं किस तरह का रहा है, किस तरह से डॉलर भागे जा रहा है, भागे जा रहा है और रुपए उसको पकड़ने में नाकाम रहा है। तो ये सारे रीजंस रहे हैं। और कौन सी फील्ड में इंप्रूवमेंट्स हुई हैं वो भी देखने की बात है। तो लॉन्ग टर्म एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ में जो है भारत की इंप्रूवमेंट हुई है, भारत की जो स्ट्रैटेजी है इसको तारीफ़ किया है IMD ने। ये कहा है कि जो लॉन्ग टर्म एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की जो पॉलिसीज़ है वो भारत सरकार की, भारत की अच्छी रही है। करंट अकाउंट बैलेंस जो है वो बढ़िया रहा है, हाई टेक एक्सपोर्ट्स बढ़िया रहा है, foreign currency reserve, currency reserve ये काफ़ी बड़ा एक इशू रहता था भारत के, लेकिन भारत ने जो फॉरेक्स रिजर्व है इसको काफ़ी बढ़ाया है। और आज की ही मैं आपको रिकॉर्ड बता रहा हूँ कि रिकॉर्ड 507 डॉलर बिलियन, 507 बिलियन डॉलर भारत की फॉरेक्स रिजर्व हो चुकी है, जिसमें से 33.17 बिलियन डॉलर सिर्फ गोल्ड रिजर्व है, ठीक है। तो ये आंकड़े जो आपको बता रहे हैं भारत कुछ फील्ड्स में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और काफ़ी इंप्रूवमेंट हो रही है तेज़ी से। एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर IMD ने ये बताया है कि भारत की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और ओवरऑल प्रोडक्टिविटी जो है उसका काफ़ी बड़ा रोल रहा है भारत की जो रैंकिंग रही है उसको बनाए रखने में फोर्टी थर्ड रैंक पर। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आई होप आप समझ पा रहे होंगे, क्योंकि एक ही सरकार लगभग छः सात सालों से हमारे भारत में बनी हुई है सेंटर में, इस वजह से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, जिसके वजह से आप समझ सकते हैं एफ डी आईज वगैरह भी आते हैं। कुछ ऑब्वियस सी बात है, जो स्टेबल गवर्नमेंट होती है तो काफ़ी एफ डी आई जाते हैं, एफ पी आई जाते हैं, बहुत कुछ आता है हमारा भारत में, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है किसी भी इन्वेस्टर के लिए कि क्या उस देश की सरकार जो है स्टेबल सरकार है या नहीं है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि किस तरह से भारत ने परफॉर्मेंस दिया है और क्यों भारत की रैंकिंग 43rd पर रही है। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए। Till then tata bye bye, thank you so much.